हमें arc गिवन है circle की, circle complete करना है। मैं मान लेता हूँ हमारे पास arc PQ given है इस circle की। अब circle complete करने के लिए हमें उस circle का सेंटर और रेडियस फाइंड करना है। पहले हम सेंटर फाइंड करते हैं। ये फाइंड करने के लिए हमारा पहला स्टेप होगा, हम एक पॉइंट are ले लेते हैं इस आर्क में। पॉइंट are कुछ ऐसा होगा हमारा। अगला स्टेप में मैं PR और RQ, यानी यहाँ पे PR और RQ को ज्वाइन कर लेता हूँ। मैं नोटिस करूँ PR और RQ मेरी कॉर्ड होगी, क्योंकि कॉर्ड होती है line joining two points on the circle. अब यहाँ पे हम एक प्रॉपर्टी यूज करते हैं, perpendicular bisector of a chord passes through centre. यानी अगर मैं PR का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाऊं तो ये पास करेगा सेंटर से। ऐसे ही RQ का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाऊं तो वो भी पास करेगा सेंटर से। यानी यहाँ पे मेरा इन दोनों लाइन, ये दोनों लाइन पास करती है सेंटर से, यानी ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ये होगा मेरा सेंटर। तो यहाँ पे हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हैं PR और RQ का, इसको देखते हैं हम। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए हम एक कंपास लेते हैं। पहले PR का फाइंड करते हैं। मैं कंपास का पॉइंटी एंड P पे रखता हूँ, R को पेंसिल पे रखता हूँ और एक आर्क बनाता हूँ ऊपर और नीचे। सेम काम करता हूँ उल्टा, मैं R को पॉइंटी एंड पे रखता हूँ, P को पेंसिल पे रखता हूँ और आर्क बनाता हूँ ऊपर और नीचे। ये कुछ ऐसा आ जाएगा। हम यहाँ पे ये दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेते हैं, ये कुछ ऐसा आ जाएगा। अब ये जो लाइन आई है मेरी, ये है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ PR। ऐसे ही हम यहाँ पे RQ का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हैं सेम तरीके से। RQ का बनाने के लिए हम एक कंपास लेते हैं, R को पॉइंटी एंड पे रखते हैं, Q को पेंसिल में एक आर्क बनाता हूँ ऊपर और नीचे। ऐसे ही हम उल्टा काम करते हैं, Q को पॉइंटी एंड पे रखता हूँ, R को पेंसिल, एक आर्क बनाता हूँ ऊपर और नीचे, ये कुछ ऐसा आ जाएगा। हम यहाँ पे पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेते हैं, इन दोनों पॉइंट्स को, ये लाइन कुछ ऐसी आ जाएगी। अब ये जो लाइन आई है ये है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ RQ। अब यहाँ पे जो दो लाइंस हैं जहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी ये वाला पॉइंट, ये होगा मेरा सेंटर ऑफ circle, यानी यहाँ पे पॉइंट O मेरा सेंटर आ गया। अब हमें circle बनाना है। मुझे पता है OP और OQ, OP और OQ ये मेरा रेडियस होगा, क्योंकि रेडियस होता है line joining centre to any point of the circle. अब यहाँ पे अगर OP radius आ गया तो मैं कंपास को रखता हूँ पॉइंटी एंड को O पे, पेंसिल को P पे और एक circle बना लेता हूँ कुछ ऐसे। तो यहाँ पे हमारा रिक्वायर्ड circle होगा ये वाला।